नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nitin Bhakal है। मैं Consultant Neurosurgeon Narayana Hospital में हूँ। आज हम बात करेंगे Brain tumour के बारे में। Brain tumour किस प्रकार के होते हैं, Brain tumour के क्या लक्षण होते हैं और हम उन्हें कैसे जल्द पहचान के और जल्द इलाज कर कर हम ठीक हो सकते हैं। तो Brain tumour मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। एक होता है Primary Brain Tumour जो कि brain के सेल से ही बनते हैं। दूसरे होते हैं Secondary Brain Tumour जो कि शरीर के किसी और हिस्से से brain में चले जाते हैं। और Brain tumour के जो लक्षण होते हैं वो मुख्यतः सबसे कॉमन जो लक्षण होता है वो होता है हेडेक। हेडेक पर इसमें एक स्पेसिफिक तरीके का सर दर्द होता है जो कि सुबह उठते ही मरीज को सर में बहुत तेज़ दर्द चालू हो जाता है। उसके अलावा खांसते एवं छींकते वक्त सर दर्द बढ़ जाना और उल्टी होना और मिर्गी के दौरे आना, ये भी बड़े लक्षण हैं सर दर्द के साथ में। उसके अलावा आंखों की रोशनी धीरे धीरे कम हो जाना, ये कुछ लक्षण है Brain tumour के। इसके अलावा brain के बहुत सारे हिस्से होते हैं और हर हिस्से का एक ना एक कोई फंक्शन होता है, तो किस हिस्से में Brain tumour है उस पर भी डिपेंड करता है कि क्या लक्षण प्रोड्यूस हो रहा है। जैसे कि दिमाग में यदि आगे के हिस्से में Brain tumour होता है तो पर्सनैलिटी चेंजेस या व्यवहार में बदलाव होना या चिड़चिड़ापन या अत्यधिक गुस्सा होना, ये सब लक्षण हो सकते हैं। यदि brain के बीच के हिस्से में ट्यूमर होता है तो हमारी याददाश्त कम हो जाना, बोलने में तकलीफ होना, एक तरफ के हाथ पाँव में कमजोरी होना, ये सब Symptoms हो सकते हैं। और यदि brain के पिछले हिस्से में ट्यूमर होता है तो हमारी रोशनी कम होने लगती है। उसके अलावा brain का एक हिस्सा होता है सेरिबेलम बोलते हैं उसे, उसमें यदि गिठान होती है तो हमारा बैलेंस बिगड़ जाता है या मरीज जो होता है ऐसा चलता है जैसे शराबी चल रहा है, उस तरीके से चलने लगता है। और इस ये सब सिम्टम होने पर, लक्षण होने पर तुरंत हमें न्यूरोसर्जन की सलाह लेनी चाहिए। और क्या इन्वेस्टिगेशन है जिससे हमें पता लगा सकते हैं कि Brain tumour है या नहीं है, तो एक MRI होती है brain की, उससे हम छोटे से छोटे Brain tumour को भी detect कर सकते हैं। और अब Brain tumour की हम बात करें तो कितने गंभीर होते हैं Brain tumour, तो 70% जो Brain tumour होते हैं वो बेनाइन होते हैं, यानी कि Non-cancerous होते हैं। उन्हें यदि हम अच्छी तरीके से ट्रीट करें और पूरा निकाल दें तो उसे वापस होने की संभावना ना के बराबर होती है। जो बाकी बचे 30% ट्यूमर्स हैं जो कि cancerous होते हैं, उनमें भी इलाज पॉसिबल है। आजकल जो रिसेंट एडवांसेस है उसके अकॉर्डिंग हम न्यूरो मॉनिटरिंग से या इंट्रा ऑप मॉनिटरिंग से ऑपरेशन के दौरान भी हम देख सकते हैं कि Brain tumour रह गया या बचा है, CT scan या MRI करके, और हम सेफली ट्यूमर को निकाल देते हैं और जो बचा होता है उसे हम रेडियोथेरेपी और Chemotherapy से मार देते हैं। और इवन हम देखते हैं कि कई बार Brain tumour ऐसे हिस्से में होता है जहां मरीज का बोलना समझना होता है, तो हम मरीज को बिना बेहोश करे, जिसको हम अवेक क्रेनियोटॉमी बोलते हैं, बिना बेहोश करे और ऑपरेशन के दौरान ही मरीज से बात करते करते जो सेफली Brain tumour होता है उसको हम निकालते हैं और मरीज हमारा ऑपरेशन के बाद बिना कॉम्प्लिकेशन के घर चला जाता है। तो कुल मिलाकर बात कहने वाली यही है कि जल्द आप पहचाने लक्षणों को और जल्द इलाज आपको Brain tumour से पूरी तरीके से सेफली आपको घर भेज सकते हैं।